बेर स्वाद में खट्टे मीठे और पोषण से भरपूर होते हैं। बेर का स्वाद लोगों के मन को बहुत ज़्यादा भाता है। बेर का टेस्ट बहुत अच्छा होता है, लेकिन इससे ज़्यादा इसके स्वास्थ्य फ़ायदे होते हैं। हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इस बात का ज़िक्र कई वैज्ञानिक अध्ययनों में भी मिलता है कि बेर हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Sangeeta's Pen में। आज के वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे कि बेर के फ़ायदे क्या हैं और नुकसान के साथ ही बेर का उपयोग हमें किस तरीके से करना चाहिए और कितनी मात्रा में हम बेर खा सकते हैं। खाने को तो आप बात करते हैं कि बेर के क्या क्या फ़ायदे हैं। खाने में स्वादिष्ट लगने वाले बेर में भी पोषक तत्व तो बहुत अच्छी मात्रा में होते हैं। ये हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली के लिए बहुत अच्छे होते हैं। बेर का उपयोग हम अपनी प्रतिरक्षा प्रणाली को बेहतर करने के लिए कर सकते हैं। बस इसके लिए हमें इसे रोज़ अपनी डाइट में शामिल करना है, इससे हमारी इम्यूनिटी बूस्ट होगी। बेर हमारी हड्डियों को भी मज़बूत करते हैं। अगर हम रेगुलरली बेर का उपयोग अपने डाइट में, अपने खाने में करते हैं तो इससे हमारी हड्डियाँ मज़बूत होती हैं। हमारी हड्डियों के विषय में एक मेडिकल रिसर्च में ये कहा गया कि शरीर में कॉपर की कमी से हड्डियों से संबंधित समस्याएँ और ख़ास करके हड्डियों का कमज़ोर होना हो जाता है। ऐसे में बेर में मौजूद कॉपर हड्डियों को कमज़ोर होने से रोकता है। साथ ही बेर में बहुत अच्छी मात्रा में कैल्शियम और फास्फोरस होता है। इससे हड्डियों के निर्माण में और उन्हें स्वस्थ बनाए रखने में बहुत हेल्प मिलती है। इसके साथ ही बेर कैंसर के रोकथाम में भी बहुत हेल्प करता है। अमीनो एसिड होता है बेर में। साथ ही बेर में बायोएक्टिव पदार्थ और एंटीऑक्सीडेंट बहुत अच्छी मात्रा में होता है। इसीलिए बेर का सेवन कैंसर के रोकथाम के लिए प्रभावी हो सकता है, क्योंकि कैंसर एक गंभीर बीमारी है जिसका इलाज डॉक्टर के पास भी इतना आसानी से नहीं होता है। इसलिए बेर को कैंसर के रोकथाम के लिए हेल्पफुल माना गया है। बेर एक बहुत ही गुणकारी फल है जो दिमाग को शांत रखता है और नींद आने में भी बहुत हेल्प करता है। साथ ही हमारे माइंड की इम्यूनिटी पावर को भी बूस्ट करता है, जिससे हमारा माइंड और हमारे ब्रेन पावर और ज़्यादा बढ़ती है। साथ ही इसका न्यूरोप्रोटेक्टिव गुण हमारे माइंड के हेल्थ के लिए बहुत हेल्पफुल है। इसके अलावा बेर के प्रभावकारी गुण ब्रेन डैमेज के जोखिम को भी दूर करते हैं। इसके इसके लिए बेर सीधे भी खा सकते हैं या फिर बेर की चाय भी पी जा सकती है, बहुत ही हेल्पफुल होती है। एक रिसर्च के अनुसार बेर में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो स्वेलिंग की शिकायत को कम करने में हेल्प करते हैं। यानी कि आपको स्वेलिंग से लेकर कोई प्रॉब्लम है, स्वेलिंग की शिकायत है तो आप बेर का यूज़ कर सकते हैं। अपने डाइट में बेर को शामिल करें, इससे आपको धीरे धीरे आराम मिलेगा। बेर के रस का नियमित सेवन करने से तनाव, चिंता, इन सभी समस्याओं से भी राहत मिलती है। आप चाहें तो इसके लिए आप बेर के पाउडर का उपयोग भी कर सकते हैं। इजीली आपको ऑनलाइन भी अवेलेबल हो जाएगा या किसी भी आयुर्वेदिक शॉप पर भी आपको मिल जाएगा।
इसके अलावा बेर सिर दर्द से राहत देता है, हमारी आँखों को स्वस्थ बनाता है, हमारी स्किन के लिए फ़ायदेमंद होता है, हमारे हेयर ग्रोथ के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो ये थे बेर के फ़ायदे। अगर आप बेर के विषय में और ज़्यादा डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप मेरे ब्लॉग Sangeeta's Pen dot com पर विजिट करें। वहाँ पर आपको बेर के विषय में सारी जानकारी डिटेल से मिल जाएगी। इसके अलावा एक बात ये कहना चाहूँगी कि बेर स्वास्थ्य के लिए बेहतरीन होने के साथ ही गुणों से समृद्ध है, ये गुणों की खान है, फिर भी इन्हें अधिक मात्रा में खाने से बचना चाहिए, इनका ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहिए। वैसे बेर के बहुत से फ़ायदे हैं, लेकिन इसके साथ ही इसके अनेकों नुकसान हैं। तो अब जानते हैं कि बेर के क्या-क्या नुकसान हैं। मधुमेह रोगियों को उनके कार्बोहाइड्रेट की मात्रा का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है। ऐसे में मधुमेह रोगी बेर के फलों का सेवन ना करें, इससे अवॉइड करने की कोशिश करें। बेर में फाइबर बहुत अच्छी मात्रा में होता है, जो कब्ज को ठीक करने में बहुत हेल्पफुल होता है। लेकिन जब फाइबर की मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो पेट में गैस, सूजन या पेट से रिलेटेड अन्य समस्याओं का कारण भी बन जाता है। तो बेर को एक लिमिट में ही यूज करें। अगर आपको लेटेक्स से कोई एलर्जी है तो आप बेर का सेवन ना करें, उनको इससे नुकसान हो सकता है। तो ये था बेर के विषय में एक छोटा सा वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा अपने राय कमेंट के माध्यम से ज़रूर दें। साथ ही अगर आपको ये वीडियो इम्पोर्टेंट लगा हो, महत्वपूर्ण लगा हो या इसकी कोई भी बात अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को अपने अन्य साथियों के साथ साझा करें और ऐसी जानकारियों के लिए मेरे यूट्यूब चैनल Sangeeta's Pen को ज़रूर सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें जिससे हर लेटेस्ट जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। इसके साथ ही आप मेरे ब्लॉग Sangeeta's Pen dot com पर विजिट ज़रूर करें। वहाँ पर मैं हेल्थ से रिलेटेड सुझाव और विचार लिखते रहती हूँ, तो एक बार विजिट ज़रूर करें।